आज के बाद कभी भी कुछ पढ़ना, उसके बाद आपका प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ेगी। जब आप कुछ पढ़ते हो और कुछ नया पढ़ते हो, जैसे लुसेंट में फैक्ट रट रहे हो, वो नए हैं तो फैक्ट आपके दिमाग में फंसते नहीं हैं, आए निकल गए। लेकिन जब आपके दिमाग में कोई चीज पहले से है, अच्छे से बैठी हुई है, और कोई नए फैक्ट को उसके साथ जोड़ लो, वो फंस जाएगा और रहेगा। जैसे मान लो कोई राजा का नाम नहीं याद हो रहा, तो आपका कोई भतीजा कोई भाई है तो उसी का नाम रख दो, तो नहीं भूलेगा। जैसे आपको कोई डेट मान लो नहीं याद हो रही, सपोज करो कोई डेट याद नहीं हो रही कि मान लो ओल्ड डे कब है, तो कब है नहीं याद, मान लो एक अक्टूबर, पर भूलेगा सुबह, ठीक है। लेकिन आप उसको किससे, गांधी जी के साथ जोड़ लो, क्योंकि दो अक्टूबर, अब वो नहीं भूलेगा, क्योंकि पुराना ज्ञान बचपन का था, प्राइमरी उसके साथ एक अक्टूबर जोड़ा, अब नहीं भूलेगा, है ना। जैसे मैंने इसी को बात सुबह बताया कि तीन दिवस होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट जो हमेशा पूछे जाते हैं, बाईस मार्च, बाईस मई, ये हमेशा पूछे जाते हैं, बाईस अप्रैल। अब देखो समझना, एक है अर्थ से रिलेटेड, एक है वाटर से रिलेटेड, एक है डाइवर्सिटी से रिलेटेड। और नॉर्मली जब आप पढ़ते हो तो कंफ्यूज हो जाते हो, क्योंकि एग्जाम में प्रेशर होता है, प्रेशर में गलत। लेकिन आप अपने पुराने नॉलेज के साथ जोड़ो कि 22 मार्च वाटर डे, क्यों? क्योंकि मार्च को होती है होली। अब होली के साथ आपका फिट हो गया, अब ये नहीं भूलेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, एग्जामिनर कॉपी छीन रहा हो तब भी आपका दिमाग नहीं, क्योंकि इतने पुराने नॉलेज के साथ जोड़ लिया ना कि अब इसको कोई हिला नहीं पाएगा, और वो चैन बन गई आपके दिमाग में, ठीक है। प्लस 22 मई, देखो मई में सड़कों में भीड़ कम हो जाती है तो डाइवर्सिटी नहीं दिखती। कभी मई में मुखर्जी नगर आओ तो कोई नहीं दिखेगा, तो समझ जाओ डाइवर्सिटी। और जब ये दो हो गया तो तीसरा तो याद ही रहेगा, तो आज के बाद कभी नहीं भूलेगा ये। क्यों? हमने अपने पुराने नॉलेज के साथ इसको क्या किया, लिंक करके समझा। तो हमेशा जो भी नया पढ़ो उसे पुराने नॉलेज के साथ पढ़ो, तो आपका नॉलेज जो होगा भूलेगा नहीं। जो आपको समस्या रहती है ना कि रात को पढ़ा सुबह सफा, वो यही चीज। कैसे? अर्थ। तो अब आपको 22 अप्रैल अर्थ, 22 मार्च वाटर डे, 22 मई डाइवर्सिटी डे, है ना। जैसे मान लो 4 फरवरी को कैंसर डे होता है, तो 14 फरवरी को महा कैंसर डे, वैलेंटाइन से मैं याद रखी हूँ, ठीक है, तो याद है ना। तो इस तरह से चीजें याद रहेंगी, ठीक है। जैसे 16 अक्टूबर 16 सितंबर फूड डे होता है, 16 अक्टूबर 16 सितंबर ओजोन डे, तो 16 16 से याद है। तो मुझे ऐसे मतलब पूरे पूरे याद है साल के डे, है ना। पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में आप देखो, चाहे 124 सुप्रीम कोर्ट और 214 हाई कोर्ट, यही सब पूरा गेम होगा देखो, ठीक है। तो पूरे आर्टिकल, पूरे अमेंडमेंट, यस, है ना, तो सब चीजें हैं। जैसे याद करें 61 और 18, 61 अमेंडमेंट से 18 एज कर दी थी, तो ये एक से एक याद रहता है मुझे, बस जो मेरे दिमाग की पिक्चर है, है ना। तो जो आपको याद नहीं होती चीजें, क्योंकि आप पढ़ाई को मजाक में नहीं करते, पढ़ाई के साथ मजाक करो फिर देखो कितनी मजा आएगी, है ना। कोई फैक्ट है तो उसको किसी का नाम रख दो, है ना, नहीं याद हो रहा उसको चार गाली दो, वो आप उसको महसूस कर लोगे। और जैसे महसूस किया वो आपकी फैमिली का या आपके नॉलेज का पार्ट बन गया।
है ना? तो ये चीज़ें आपको क्या करना है, याद करते समय ऐसी कुछ ट्रिक्स को अपनाना। ये ट्रिक्स नहीं है, ऐसा मैंने काफ़ी संघर्ष के बाद सीखा है याद करना तो वो चीज़ बता रहा हूँ। काम आए तो ठीक है, इससे बेहतर जानते हो तो आप बता देना।